नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आपके यूपी टेट और सी टेट के नोटिफिकेशन के अपडेट के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी प्रकार के जॉब अपडेट, वैकेंसी अपडेट या रिजल्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ जाएं ताकि आने वाली कोई भी न्यू अपडेट आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो भी विद्यार्थी टीचर बनने का सपना देख रहे हैं उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। देश में सरकारी टीचर बनने के लिए युवाओं को सबसे पहले शिक्षक पात्रता परीक्षा से गुजरना होता है। ऐसी ही परीक्षाएं केंद्रीय शिक्षक पात्र परीक्षा सी टेट और यूपी टेट भी है। खास बात यह है कि ये देश की सबसे बड़ी शिक्षक पात्रता परीक्षाओं में गिनी जाती हैं। साल में दो बार आयोजित होने वाले सी टेट का आयोजन सीबीएसई द्वारा किया जाता है और साल में एक बार आयोजित होने वाले यूपी टेट का आयोजन यूपीबीईबी करता है। आखिरी बार सीईटी का आयोजन 16 दिसंबर 2021 से 21 जनवरी 2022 के बीच तथा यूपी टेट का आयोजन 21 जनवरी 2022 को किया गया। अब जानते हैं आपके आवेदन अब आने वाले साल के कब शुरू होंगे। सी टेट तथा यूपी टेट का आयोजन हाल ही में पूरा हुआ है और अब अभ्यर्थी इनके अगली बार आयोजित होने का इंतज़ार कर रहे हैं। हालांकि सी टेट के लिए नोटिफिकेशन जारी होने के संबंध में अभी तक कोई सूचना तो नहीं आई है, लेकिन जुलाई में आयोजित होने वाले सी टेट के लिए मई जून के महीने में नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाता है। इसीलिए यह उम्मीद जताई जा रही है कि इसके लिए जल्द ही नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। वहीं यूपी टेट को लेकर भी अभी तक कोई अपडेट सामने नहीं आया है, लेकिन विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बार यूपी टेट के लिए भी नोटिफिकेशन जल्द ही जारी किया जा सकता है। अभ्यर्थियों को इनसे जुड़े अपडेट्स के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना होगा। सी टेट में सफल होने के बाद अभ्यर्थी केंद्रीय सरकारी स्कूलों में शिक्षण कार्य के लिए पात्र माने जाते हैं। सी टेट प्रमाण पत्र प्राप्त करने के बाद अभ्यर्थी केंद्रीय विद्यालय KVS, Navodaya, NVS, army शिक्षक, ईआरडीओ जैसे केंद्रीय विद्यालयों में शिक्षक की नौकरी के लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही इसका प्रमाण पत्र रखने वाले अभ्यर्थी कुछ अन्य राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में भी शिक्षक की नौकरी के लिए आवेदन कर सकते हैं। वहीं यूपी टेट में सफल होने वाले अभ्यर्थी राज्य में निकलने वाली शिक्षकों की भर्ती में आवेदन करने के पात्र हो जाते हैं। हालांकि इन दोनों पात्रता परीक्षाओं में सफल होने वाले अभ्यर्थी शिक्षकों की भर्ती निकलने पर सिर्फ आवेदन करने के पात्र हो जाते हैं।
अभ्यर्थियों को शिक्षक की नौकरी पाने के लिए उस भर्ती के लिए निर्धारित की गई सभी योग्यताओं और उसकी चयन प्रक्रिया पर खरा उतरना होगा। तो दोस्तों सी टेट का तो आपका जो एग्ज़ाम है वो जुलाई में होता है, तो उसका नोटिफिकेशन आपका अब या आने वाले एक दो दिन में ही शायद रिलीज़ कर दिया जाए। और इसी यही उम्मीद अभी यूपी टेट का तो आपका अभी हुआ है, तो अभी इसका नोटिफिकेशन जारी करने की कोई भी उम्मीद नहीं है। तो सी टेट का जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होता है मैं आप लोगों को तुरंत अपडेट करूंगी। तब तक के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। एंड वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।